आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Question is given that यहाँ पे क्वेश्चन टू स्टेटमेंट के फॉर्म में है। Statement one, a wire of a resistance 80 ohm is divided in four equal part. These parts are connected in parallel. The effective resistance now is 5 ohm. And second statement, two resistance 2 ohm and 3 ohm are connected in parallel in a circuit. The ratio of heat produced in this resistance is 2 by 3. हम लोग को यहाँ पे बताना है कि इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा ट्रू होगा कौन सा फॉल होगा, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे सबसे पहले स्टेटमेंट वन है जिसके अकॉर्डिंग हमारे पास resistance R is equal to given है 80 ओम। अब इसको फोर इक्वल पार्ट में डिवाइड किया जाता है, तो फोर इक्वल पार्ट मीन्स हमारे पास ये क्या हो जाएगा, 20 ओम ईच हम लोग को मिलेगा, ठीक है। अब 20 ओम ईच हम लोग को मिलेगा तो इस 20 ओम को हम लोग क्या करते हैं, पैरेलली कनेक्टेड कर देते हैं। मीन्स इस तरह से ये हो जाएगा 20 ओम और यहाँ पे फिर से 20 ओम और फिर हमारे पास यहाँ पे हो जाएगा 20 ओम का रजिस्टर और फिर हम लोग यहाँ पे एक और रजिस्टर कनेक्ट कर देंगे 20 ओम का, ठीक है। अब ये सभी का जो है टॉप टू बॉटम हमारे पास जो रजिस्टर है वो कितने हैं, 20 ओम है। तो हमारे पास यहाँ पे जो इफेक्टिव रेजिस्टेंस होगा वो कितना हो जाएगा, तो इफेक्टिव रेजिस्टेंस को हम लोग यहाँ पे आर पी से डिनोट कर देते हैं। तो ये हो जाता है जब भी सेम वैल्यू के रजिस्टर, आइडेंटिकल वैल्यू के रजिस्टर यहाँ पे पैरेलली कनेक्टेड होते हैं तो किसी एक रजिस्टर की value divided by number of connected resistance. तो यहाँ पे इस तरह से हमारे पास फॉर्मूला होता है, तो ये हो जाएगा 20 डिवाइडेड बाई यहाँ पे हो जाएगा 4। अब 4 से 1 टाइम्स में और 20 जो है 5 टाइम्स में कैंसिल आउट हो जाएगा, मीन्स इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो जाएगा 5 ओम। मीन्स हमारा स्टेटमेंट 1 जो है वो क्या हो जाएगा, ट्रू, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब सेकंड स्टेटमेंट को चेक करेंगे तो सेकंड स्टेटमेंट में बोला जा रहा है कि 2 ओम और 3 ओम पैरेलली कनेक्टेड है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग बना लेते हैं, ये हो जाएगा 2 ओम और ये हो गया 3 ओम का रजिस्टर पैरेलली कनेक्टेड है और इसमें हीट का हम लोग को फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे हम लोग एक वी वोल्ट की बैटरी जो है इस पे कनेक्ट कर देते हैं। तो ये हो गया 2 ओम एंड ये हो गया हमारे पास 3 ओम का रजिस्टर और यहाँ पे वी वोल्ट की बैटरी लगी है। तो हीट हमारे पास क्या हो जाता है कि हीट को अगर हम लोग देखें तो ये हो जाता है हीट एज is equal to हो जाएगा वी स्क्वायर जो कि वोल्टेज कनेक्टेड है इंटू टाइम, जितने टाइम के लिए हम लोग इसको कनेक्ट करके रखे हैं, डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस आर। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो हमारा वी जो है पैरेलली कनेक्टेड है, मतलब कि सभी में वी वोल्ट होगा तो हमारा वी तो कांस्टेंट हो गया, टाइम टी भी कांस्टेंट हो गया, मीन्स हीट जो प्रोड्यूस हो रहा है वो इन्वर्सनली प्रोपोर्शनल हो जाएगा रेजिस्टेंस आर के। तो हम लोग यहाँ से अगर हम लोग इक्वेशन बनाएंगे तो हो जाएगा H one divided by H two is equal to resistance R two divided by R one हो जाएगा। इसे हम लोग आर वन से डिनोट कर देते हैं और ये जो 3 ओम है इसे are to से डिनोट कर देते हैं। अब यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे तो are to की वैल्यू कितनी है 3, आर वन की वैल्यू कितनी है 2, तो थ्री बाई टू का रेशियो हम लोग को मिलेगा। और यहाँ पे बोला जा रहा है कि रेशियो जो मिलेगा वो टू बाई थ्री का, तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, मीन्स हमारा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है। तो इसके अकॉर्डिंग ऑप्शंस में आएंगे तो option A statement true, statement 2 is false, correct हो जाएगा हमारा A option. Statement 1 is false, statement 2 is true, तो ये तो हमारा इनकरेक्ट है। बोथ स्टेटमेंट आर ट्रू, ये भी इनकरेक्ट है। बोथ स्टेटमेंट आर फॉल्स, ये भी इनकरेक्ट है। मीन्स हमारा एक ऑप्शन जो है statement 1 is true and statement 2 is false correct होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।